Hello friends, welcome to free education point FAP में आपका स्वागत है। और आज का हमारा जो टॉपिक है ये है हमारा ITI से रिलेटेड, यानी कि हम जो Question Paper सॉल्व कर रहे हैं ये Workshop Calculation and Science का है, जो कि Semester-3 का है। ये पेपर सेकंड है, Workshop Calculation जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये 2017 का Question Paper है जिसको हम सॉल्व कर रहे हैं। तो ये तो हो गया हमारा कि हम कौन सा पेपर सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। अ, देखो ये हम आज फर्स्ट टाइम बना रहे हैं मोबाइल से इस टाइप की वीडियोस। तो अगर आपको ये वाली इस टाइप की वीडियोस पसंद आ रही है तो लाइक बटन दबाना, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको किस टाइप में वीडियो चाहिए हैं, ठीक है। आप जैसे मैं वीडियोस बनाता हूँ, एक तो ब्लैक बोर्ड पर लिख कर बनाता हूँ, आपको वो वाली ज़्यादा पसंद आती है, यानी कि मैं उस टाइप से वीडियो बनाऊँ, या फिर जब मैं एक वी के मेहता की बुक में के वी के मेहता की जो बुक से बना रहा हूँ जिसमें मैं पेपर में लिखता हूँ पेन से, वो वाली वीडियो में आपको चाहिए है, मतलब उस टाइप की वीडियो आपको चाहिए है, या फिर जैसे मैं ये अभी बना रहा हूँ वीडियोस, ठीक है। अगर आपको जो भी वीडियो पसंद आ रही है जिस टाइप की भी, तो आप मुझे बताइए कि मुझे उस टाइप में वीडियो बनानी है, ठीक है। तो जो भी आपको पसंद आती है वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। चलो अब हम क्वेश्चन नंबर आज पहले से स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला कह रहा है, देखो हिंदी का जो पेपर है इसका, अ, हिंदी का पेपर मैं दूसरी वीडियो में डाल दूंगा, पार्ट टू के नाम से ही सेम पेपर होगा वो भी। अ, ये इंग्लिश इंग्लिश में कर रहे हैं हम इसको सॉल्व, और सेकंड वाला जो पेपर है इसका हिंदी वाला जो है उसको हम सेकंड वीडियो में डाल देंगे, ओके। चलो तो स्टार्ट कर लेते हैं। The strength of magnetic, uh, magnet, the strength of magnet near its pole. तो जो चुंबक होती है, ठीक है, पूछ रहा है उसके पोल्स पर, आपको पोल्स पता होना चाहिए, चुंबक के पोल्स कहाँ होते हैं। तो वहाँ पर जो स्ट्रेंथ होती है, यानी कि उसकी ताकत होती है पोल्स पर, वो कम होती है, लेस होती है, मोर होती है, नील होती है, या नियर टू ज़ीरो। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। चलो इसको हम बना लेते हैं कि किस तरीके से। देखो ये मैं बना देता हूँ मैग्नेट, ठीक है। इसमें दो पोल्स होते हैं, पहला हो गया एन, दूसरा हो गया एस। जो चुंबकीय रेखाएं होती हैं, चुंबकीय बल रेखा जिनको बोलते हैं, वो ये होती हैं, ठीक है। मान लीजिए कि इधर से जा रही हैं चुंबकीय बल रेखाएं, तो मान लीजिए कि कोई कील मैं रखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए मैंने एक कील रख दी, तो जो ये कील है, ठीक है, ये किधर अट्रैक्ट होगी, क्या ये यहाँ बीच में इसके चिपकेगी, या वो ये यहाँ पे पास में किसी एक एन या एस की तरफ चिपकेगी, यानी कि किधर ये ज़्यादा चिपकने की कोशिश करेगी, यानी कौन सी साइड इसको ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी। तो आपको पता ही है अगर चुंबक के पास हम कोई लोहे का कण रख देते हैं, ठीक है, तो वो उसके इन दोनों साइड पर यानी पोल्स पर जाने की कोशिश करता है, तो इस पोल पर चिपक जाएगा या फिर वो इस पोल पर। तो आपको पता चल गया है कि पोल्स पर जो होती है वो मोर होती है। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर पहला है पेपर का, क्वेश्चन नंबर पहला जो है, ठीक है, इसका जो आंसर होगा हमारा ये होगा हमारा मोर वाला, ठीक है। तो हमारा आंसर जो है ये सेकंड वाला सही होगा, नील, जीरो नहीं होती वहाँ पे, नियर टू जीरो भी नहीं होती और लेस भी नहीं होती। दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि magnetic flux is denoted by, magnetic flux. अब मैं बता देता हूँ मैग्नेटिक फ्लक्स कैसे है। देखो जो ये चुंबकीय बल रेखाएँ मैंने आपको दिखाई थी यहाँ पर, ठीक है, ये जो चुंबकीय बल रेखाएँ हैं इनको मैग्नेटिक फ्लक्स भी बोलते हैं। तो जिसका फॉर्मूला होता है फाई, ठीक है, ये पूरा गोल होता है ऐसे, फाई इज इक्वल टू, मैं इसको सही से बना के दिखा देता हूँ आपको, ये होता है phi is equal to B upon A, ठीक है, ए होता है एरिया, बी होता है इसकी स्ट्रेंथ, ठीक है, इसको होता है फ्लक्स डेंसिटी, इसको बोलते हैं हम बी को, ये होता है फ्लक्स, ये फ्लक्स डेंसिटी, और ये हो गया हमारा एरिया यानी कि क्षेत्रफल। तो हम इसको इस सिंबल से डिनोट करते हैं जिसको हम बोलते हैं फाई, पी एच आई, ठीक है, तो फाई से हम इसको डिनोट करते हैं। तो इसका जो आंसर होना चाहिए फाई होना चाहिए। तो हम देख लेते हैं यहाँ पर क्या फाई वाला ऑप्शन है हमारे पास या नहीं है। तो हमारे पास देखिए दूसरे तीसरे नंबर में जो है सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट है, उसने थोड़ा सा घुमा रखा है लेकिन सही है, ये आपने देख लिया है। ये फ्लक्स डेंसिटी है, ये म्यू है, ये भी नहीं होगा, ठीक है, और ये वाला भी नहीं होगा। तो हमारा सी ऑप्शन इसमें जो है वो सही है। अब हमारा क्वेश्चन नंबर आ जाता है तीसरे पे, magnetic circuit is the close path in which magnetic flux is produced by the, ठीक है, तो ये होता है इसका M M F. M F होता है जो मैग्नेटिक, इसने बोला है सर्किट जो बनता है, फिर हमें वही मैग्नेट बनानी है, मैग्नेटिक सर्किट जो, यानी ये जो लाइंस बनती हैं आपकी मैग्नेट चुंबकीय बल रेखा, ये किस वजह से बनती है, क्या ये करंट की वजह से बन रही है, क्या ये इसमें कुछ फोर्स है, ठीक है, अगर इसके अंदर कोई फोर्स है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं M M F, M M F यानी मैग्नेटोमोटिव फोर्स। तो इसका जो आंसर होना चाहिए ये होना चाहिए हमारा मैग्नेटोमोटिव फोर्स। तो ये है हमारा पहले वाला ऑप्शन मैग्नेटोमोटिव फोर्स। तीसरा स्मूदर द सरफेस, स्मूथर, ठीक है, चिकना सरफेस डैश होता है फ्रिक्शन, यानी वहाँ पर जो घर्षण होता है कम होता है ज़्यादा, ये बताना आपको। Whereas rough surface have dash friction, यानी कि लेस है कि क्या है। तो आपको पता है अगर हमारा चिकना सरफेस है, एक जगह चिकना सरफेस है और एक हमारे जगह पर कैसा वाला सरफेस है, रफ, ठीक है, रफ सरफेस यानी कि खुरदुरा सरफेस सतह, तो खुरदुरी सतह पर ज़्यादा घर्षण लगता है या हमारे जो है स्मूथर, तो स्मूथर में तो लेस होता है, और जो रफ होती है यानी खुरदुरी में ज़्यादा, यानी कि जो हमारा होता है पहले वाले के लिए दूसरे के लिए बी, तो हमारा ऑप्शन नंबर इसमें सी वाला सही होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें दोनों ऑप्शन दे रखे हैं इसने कि भैया बी भी है और मतलब ए भी है और बी भी है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लेते हैं, modulus of elasticity E is, ठीक है, जो हमने सॉल्व किया है, तो हमें सॉल्व करने के बाद इसका आंसर आना चाहिए किलोग्राम पर सेंटीमीटर, इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, आप इसको पढ़ लेना, ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन हाँ कभी कभार एक दो क्वेश्चन भी छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं।
सातवां है a good conducting material is, क्या पेपर एक गुड कंडक्टिंग यानी चालक है? तो पेपर नहीं है। सेरेमिक भी नहीं है। आयरन लोहा चालक है लेकिन गुड है नहीं। Silver, silver is the best, ठीक है, सिल्वर सबसे बेस्ट होता है। उसके बाद आता है कॉपर यानी कि तांबा। तो ये सेवन क्वेश्चन हमने कर लिए। इसके बाद हम आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट करते हैं, इन इंटरेस्टिंग, ठीक है, intrinsic semiconductor is the dash of semiconductor. तो ये किस टाइप का सेमीकंडक्टर है? ये एक प्योर सेमीकंडक्टर होता है। एक होता है एक्सट्रिंसिक और एक होता है इंटरेस्टिंग। तो ये वाला होता है एक्सट्रीमली प्योर स्टेट वाला, इम्प्योर यानी कि अशुद्ध नहीं। और जो दूसरा वाला दिखा है हाई इम्प्योर यानी कि बहुत ज़्यादा अशुद्ध तो नहीं, नन ऑफ दीज यानी कि एक्सट्रीमली प्योर यानी कि बहुत ज़्यादा शुद्ध वाला। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर, Hooke's law is applicable with. Hooke's law जो यूज़ करते हैं हम इलास्टिसिटी के फॉर्मूले, जो हुक्स का फॉर्मूला होता है वो इस इलास्टिसिटी में यूज़ किया जाता है। दसवां है in calculate the pressure extend by an object which one of the following formula is used. अगर हमें प्रेशर को एक्सटेंड करना है, ठीक है, उसके फॉर्मूले को हमें जानना है, तो उसका फॉर्मूला क्या है, तो उसको हम कैसे देखते हैं, तो हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए अगर हमें प्रेशर के बारे में जानना है। तो P बराबर होता है F अपॉन A, A यहाँ पर एरिया है, ठीक है। देखो जितना ज़्यादा एरिया होगा उतना प्रेशर कम होगा। जैसे कि कील है, कील की नोक बहुत पतली होती है यानी एरिया बहुत ही कम होता है, तो उसको प्रेशर उसका बहुत ज़्यादा होता है, ये प्रेशर, ठीक है। और एक मान लीजिए आप नट बोल्ट होता है, उसका एरिया जो होता है, ठीक है, नीचे का एरिया वो बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा फोर्स लगानी होती है उसको किसी लकड़ी में डालने के लिए, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि pressure is equal to F upon A, तो इसमें हो गया P is equal to F upon A. तो यहाँ पे P सेकंड वाले में देखो P एफ ए लिखा, अपॉन नहीं है, तो इसमें पहला वाला ऑप्शन सही होगा, P is equal to F upon A. तीसरा क्वेश्चन है classification of magnetic material. Magnetic material के क्लासिफिकेशन बताने हैं, paramagnetic, diamagnetic, ferromagnetic, all of these सभी होते हैं, ठीक है। तीसरा है जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है वो ये है series connection of battery used, यानी कि अगर आप बैटरियों को सीरीज़ में लगाते हो, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, फिर इधर से एक और बैटरी लगा दी आपने पॉजिटिव नेगेटिव, तो इससे क्या होता है, इससे आपकी वोल्टेज बढ़ती है। खिलौने में आप मोटर बैटरियाँ लगाते हो तो उससे क्या बढ़ती है वोल्टेज, तीन वोल्ट की हो जाती है, क्योंकि एक जो सेल होता है वो होता है कितने का, डेढ़ वोल्ट का, तो आप लगाते हो कितने, दो सेल, तो जैसे ही आप दो सेल लगाते हो तो वो कितने वोल्ट की हो जाती है, वो हो जाती है तीन वोल्ट की, ठीक है। तो क्या इंक्रीज़ होती है वोल्टेज अगर आप सीरीज़ में लगाते हैं। ध्यान रखना कि यहाँ पर बात की जा रही है सीरीज़ की, सीरीज़ कनेक्शन, तो सीरीज़ कनेक्शन से इंक्रीज टर्मिनल वोल्टेज यानी कि पहला वाला ऑप्शन सही है।
तेरह क्वेश्चन, तेरह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, when the frequency of applied voltage in series R L circuit is increase its inductive reactance, ये इंक्रीज होता है क्यों? जो इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है वो होता है हमारा two pi F into L, ठीक है। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है आप फ्रीक्वेंसी बढ़ा दो एफ तो इंडक्टिव रिएक्टेंस ऑटोमेटिकली बढ़ेगा, ठीक है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह कर लेते हैं, कन्वर्ट एक हज़ार चार सौ बहत्तर वाट इंटू हाउस पावर। आपको पता है, <clears throat> यही भी सॉल्व कर लेते हैं इसको हम कि कितना हाउस पावर होता है, एक हाउस सात सौ छियालीस वाट में होते हैं हमारे एक house power one H P, ठीक है। तो आपको पता करना है कितने में, इसने दे रखा है आपको इतने वाट में, तो आपको क्या करना है इतने वाट लिख देने हैं, यानी कि चौदह बहत्तर, तो एक बटा सात सौ छियालीस गुना चौदह बहत्तर। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका लगभग वन पॉइंट नाइन करके आएगा या ज़ीरो नाइन करके आएगा। तो आपको क्या करना है उसमें वन पॉइंट ज़ीरो नाइन करके आएगा, तो दो हाउस पावर इसमें सही ऑप्शन है। पंद्रहवा क्वेश्चन कहता है atmospheric pressure is measured by, atmospheric pressure यानी कि वातावरण का प्रेशर, वायुदाब किससे नापते हो आप? आप mercury manometer, galvanometer, mercury barometer से या मरकरी थर्मोमीटर, तो बी इसमें ऑप्शन सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, इसको मैं जूम कर लेता हूँ, आप अच्छे से देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है क्या है, दो की घात दो इंटू दो की घात एक। तो मैंने आपको एक चीज़ पढ़ा रखी थी पहले ही, <clears throat> दो की घात दो इंटू दो की घात एक, तो ये पूछ रहा है क्या आंसर आना चाहिए। आपको पता है एक्स की घात एन, ठीक है, इंटू एक्स की घात एम, तो क्या बनता है ये एक्स की घात एन प्लस एम, यानी कि घातें जुड़ जाएंगी। तो बेस तो इनका सही है, आधार तो सेम है, और इनकी घातें जुड़ जानी चाहिए, यानी दो की घात दो प्लस एक, यानी कितनी हो जाएगी दो की घात तीन। दो की घात तीन का मतलब हुआ दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो हमारा आठ ऑप्शन में होना चाहिए। तो देखें तो आठ ऑप्शन में तो आठ हमारा सही आंसर है। <clears throat> क्वेश्चन हम नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, बी की घात तीन इंटू बी की घात माइनस तीन, तो इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं, बी की घात तीन इंटू बी की घात माइनस तीन, ठीक है। तो बी की घात तीन इंटू बी की घात माइनस एक है, वो तीन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे गुना है, बेस दोनों के बी बी हैं, तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो बी की घात तीन माइनस एक, यानी बी की घात कितनी हो जाएगी दो, तो हमारा क्वेश्चन नंबर इसका आंसर होना चाहिए बी की घात दो, पहला वाला ऑप्शन सही है। एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस, तो इसको भी हम जल्दी सॉल्व कर लेते हैं। X square is equal to minus twenty five is equal to, ठीक है, क्या आना चाहिए, तो यहाँ जीरो मान लेते हैं हम, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये माइनस था, ये पच्चीस इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, एक्स बराबर रूट पच्चीस, और रूट पच्चीस का मान आपको पता है पाँच होता है, तो हमारा आंसर आ जाना चाहिए फाइव, ठीक है। तो इसमें हम टिक लगा देंगे फाइव पर, जो कि है पहला वाला ऑप्शन। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर जो हमारा है ये उन्नीसवा है, ठीक है, आप देख रहे हैं उन्नीसवा, x square minus three x minus eighteen, इसको हम फटाफट सॉल्व कर देते हैं।
एक्स स्क्वायर जो हमारा आंसर है ये निकाल लेते हैं हम फटाफट, x square minus three x minus eighteen is equal to zero, ठीक है। तो एक्स के आपको क्या निकालने हैं कि गुणनखंड निकालने हैं अलग अलग, दो दो इसमें मान निकलेंगे। तो आप कैसे रख सकते हो, एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस प्लस छः एक्स माइनस तीन एक्स माइनस अट्ठारह इज इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा आपका उधर। अब आप इसमें से क्या निकाल सकते हैं, एक्स कॉमन निकलेगा तो क्या बचेगा, एक्स प्लस सिक्स। यहाँ से क्या कॉमन निकाल सकते हो आप, यहाँ से तीन निकाल सकते हो आप, तो माइनस का तीन निकाल लेते हैं तो क्या बचेगा यहाँ पर एक्स, और यहाँ पर अंदर क्या बचेगा आपका प्लस का सिक्स, क्योंकि ये दोनों सेम आते हैं और इज इक्वल टू में ज़ीरो ही रखना है। तो एक्स माइनस तीन, पहला आपका आया एक्स माइनस तीन, दूसरा आया एक्स प्लस छः, तो एक्स माइनस तीन बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा तीन, और इसी तरीके से यहाँ पर आ जाएगा एक्स बराबर माइनस का सिक्स आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, एक्स बराबर माइनस का सिक्स, तो तीन और माइनस सिक्स, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन होगा तीन और माइनस का सिक्स। एक बार हम अच्छे से चेक कर लेते हैं हमने किया गया है यहाँ पर, x बराबर तीन और x बराबर माइनस छः, तो x बराबर आपका तीन आना चाहिए। तो पहले वाले में नहीं है, दूसरे वाले में भी नहीं है, तीसरे वाले में आपका आंसर जो आ रहा है इसमें आप साफ नहीं दिख रहा, ठीक है। एक बार और इसको जूम कर लेते हैं, तो इसमें से किसी में नहीं दिखा रहा है। देखिए x बराबर माइनस तीन है और x बराबर छः है। अगर आपका आंसर कुछ और आ रहा है इनमें से तो आप उस पर टिक लगा दीजिएगा, हमारा नन ऑफ दीस है, क्योंकि x बराबर तीन आना चाहिए और दूसरा जो आना चाहिए आंसर x बराबर माइनस छः, तो x बराबर माइनस छः किसी में नहीं है। तो अगले वाला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। अगले वाला क्वेश्चन है हमारा बीस नंबर का क्वेश्चन। ये क्या कह रहा है हमें, peak voltage of AC sine wave higher than peak AC sine wave बना लेते हैं हम। ये AC sine wave है, ये देखिए AC ऐसे चलती है, ये पीक होती है। एवरेज मान लीजिए कि इन दोनों का बीच जो होता है औसत, इसका और, और इसका औसत, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव, ये जीरो हो जाता है, ठीक है। और जो होता है हमारा हायर देन किससे, आर एम एस वैल्यू से, एक आर एम एस वैल्यू है रूट मीन स्क्वायर और एवरेज, तो एवरेज तो ये होगी, रूट मीन स्क्वायर भी कहीं बीच में निकलेगी, यानी कि point seven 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 percent या पॉइंट सत्तर परसेंट मान लो, तो वहाँ निकलेगी। तो पीक से पीक टू पीक वैल्यू, तो इसमें जो होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि ए और बी दोनों से ये हायर होती है। बीस maximum volt A C find its root mean square, तो आपको आर एम एस वैल्यू पता करनी है वोल्टेज की, तो आपको पता होना चाहिए वी आर एम एस बराबर होता है V maximum divided by root two, ठीक है। आर एम एस वैल्यू मैक्सिमम से हमेशा कम होती है। एक मिनट, फार्मूला आई थिंक गलत हो गया, ये रूट टू आई मैक्सिमम होता है यहाँ पर, root two into I V maximum, ठीक है। तो जब आप इसका सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आना चाहिए, रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है, और वी मैक्सिमम बीस है आपका। तो जब आप इसकी गुना करोगे तो आपका जो आंसर आएगा, ठीक है, वो इसमें से आना चाहिए none of these, none of these, क्योंकि ये मेल नहीं खाएगा इनमें से भी किसी भी आंसर से, ठीक है, तो इसलिए आपका आंसर नन ऑफ दीज आना चाहिए। यहाँ पे power factor question number twenty two जो हमारा है, power factor V I cos theta, ये तो पावर का फॉर्मूला होता है, लेकिन इसमें फैक्टर पूछा है तो आर अपॉन जेड। ये कह रहा है three resist three hundred resistors are connected in series, तीन हंड्रेड ओम के रजिस्टर बता रहा है वो, ठीक है, वो ये नहीं कह रहा हंड्रेड रजिस्टर, हंड्रेड ओम के रजिस्टर हैं जो कि कनेक्टेड है सीरीज़ में। फाइंड टोटल वोल्टेज, आपको बताया अगर सीरीज़ में हम कनेक्ट कर रहे हैं किन्हीं रेजिस्टेंस को, ठीक है, आर टोटल कितना निकलेगा, R one plus R two plus R three, ठीक है, डैश डैश डैश, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा सौ प्लस सौ प्लस सौ, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन सौ, तो आपको पता है आंसर तीन सौ आना चाहिए। तो इसमें मैं आंसर नंबर जो है तीन सौ कौन सा है हमारा, बी वाला, ये लगा दूंगा। तीन माइक्रोफैरेड एंड छः microfarad capacitor connected in series, तो ये कैपेसिटर की बात कर ली, कैपेसिटर अगर सीरीज़ में कनेक्टेड है तो आपका एक बटे C one plus C two is equal to एक बटे, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा आपका वन अपॉन सी टोटल, ठीक है, ये फॉर्मूला है। ये उल्टा होता है रेजिस्टेंस में, सीरीज़ में एकदम बड़े होते चलते हैं, उनका मान बड़ा हो जाएगा, जुड़ता चलेगा, और जबकि कैपेसिटर में अगर हम कैपेसिटर को सीरीज़ में लगाएंगे तो वो समांतर क्रम में जुड़ते हैं रेजिस्टेंस के हिसाब से, उनका मान कैलकुलेट होता है। तो इसका जो मान होगा ये ऊपर जाएगा, ये ऊपर, इन दोनों के आपस में गुना, और फिर ये बाद में उल्टा हो जाएगा इसकी वजह से। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कैसे करते हैं हम इसको। <clears throat> जब आप निकालोगे तो मान यही आएगा, इन दोनों की गुना कर देते हैं, तीन गुना छः और, और छः तीन नौ, तीन प्लस छः तो नौ हो गया, अट्ठारह बटे नौ, नौ दूनी अट्ठारह, यानी दो हमारा आंसर आना चाहिए, तो जो कि ये वाला हमारा आंसर सही है, ठीक है, पहले वाला जो हमारा आंसर है वो सही है। ये तीन सौ था, ये दो था। दस सेल हैं जो कि कनेक्टेड हैं सीरीज़ में, सेम सेल कनेक्टेड हैं पैरेलल में। Find the total voltage each case, ठीक है, कि दोनों केसेस में क्या होगी, और जो जो सेल है वो डेढ़ वोल्ट का है, तो जब दस सेल सीरीज़ में जुड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, तो आपका पंद्रह वोल्ट आ जाएगा, ठीक है, पंद्रह वोल्ट इसमें नहीं है, पंद्रह वोल्ट इसमें पंद्रह वोल्ट है, इसमें भी है, तो अभी हम इसमें से भी चेक कर लेते हैं कि हमारा आंसर क्या आएगा। और जब पैरेलल में होता है तो वन तो पंद्रह बटे दस, यानी कि आना, आना चाहिए, जब ये दस नीचे से हटेगा ना तो क्या आ जाएगा आपका, जब दस नीचे से हटेगा तो आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, यानी पंद्रह और वन पॉइंट फाइव, तो हमारा ए नंबर वाला सही है। अगर आपको लगता है इसमें से कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो आप हमें बताइए कि कौन सा नंबर का जो है क्वेश्चन वो गलत है, अगर आपकी कुछ और वैल्यू आई है तो हमें बताइए, हम उसको दोबारा सॉल्व करेंगे। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करके बताना कि आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए हैं। क्या मैं ब्लैक बोर्ड पर पढ़ाऊँ, क्या मैं इस टाइप से जो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ उस टाइप से पढ़ाऊँ, ठीक है, या फिर रफ पेपर में जो लिखता हूँ उस टाइप से पढ़ाऊँ। तो होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो, ठीक है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आप नए हो। Thank you so much.